हेलो फ्रेंड्स, SONI BOUTIQUE में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम Sabyasachi Blouse ki Cutting देखेंगे, जो बहुत ही आसान तरीका है और बहुत ही नया तरीका है कटिंग करने का। अगर आप बिगनर्स हैं तो भी आप इसे आसानी से बना सकती हैं और इसकी जो फिटिंग है वो आपको हंड्रेड परसेंट आने वाली है। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हम अपना मेज़रमेंट देख लेंगे। लंबाई है चौदह इंच, शोल्डर है सात इंच, आर्म होल रखेंगे आठ इंच, चेस्ट है छत्तीस इंच और कमर का जो साइज़ है वो है तीस इंच। इसी मेजरमेंट से आज हम आपको इसकी कटिंग बताएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो सबसे पहले हम यहाँ अपना बैक पार्ट कट करेंगे। बैक पार्ट की कटिंग आप डायरेक्ट कपड़े पे भी कर सकती हैं। अगर आप फर्मा बनाना चाहती हैं तो आप पेपर कटिंग करके भी रख सकती हैं। नीचे की साइड से एक सीधा निशान ले लेंगे। अब लेंगे लंबाई। तो यहाँ पे देखिए लंबाई चौदह इंच है तो पंद्रह इंच लेंगे। लंबाई आप अपने अनुसार रख सकती हैं, हाइट के हिसाब से लंबाई भी होती है। तो जो भी आपकी ब्लाउज़ की लंबाई आ रही है आप उस तरीके से रख सकती हैं। जो भी आप लंबाई ले रही हैं आपको एक इंच बढ़ा के लेना है, जो हमारा सिलाई मार्जिन होता है। अब यहाँ से सीधा निशान ले लेंगे, शोल्डर रखेंगे। शोल्डर बॉडी नाप से चौदह इंच है, चौदह का हाफ लेंगे यानी सात इंच। सात इंच पे निशान लगाएंगे। सेम निशान नीचे की साइड भी सात इंच पे लगाएंगे। अब जितना हमने शोल्डर लिया है सेम उतना ही हमें आर्म होल भी लेना है, तो सात इंच हम आर्म होल का भी रखेंगे। अब इन दोनों निशानों को मिलाते हुए सीधा कर लेंगे और हल्का सा आगे की साइड बढ़ा लेंगे। अब हम अपना चेस्ट का नाप लगाएंगे। तो चेस्ट छत्तीस इंच है, छत्तीस का चौथा भाग होगा नौ इंच। अब यहाँ पे देखिए फ्रेंड, अगर आप बैक पार्ट ओपन करना चाहती हैं तो बैक पार्ट भी ओपन कर सकती हैं। आपको हुकाई के लिए मार्जिन छोड़ना है और चेस्ट का चौथा भाग लेना है। यहाँ पे हमें हुकाई आगे की साइड लगाना है तो हम यहाँ पे आगे की साइड से नौ इंच लेंगे और डेढ़ इंच सिलाई मार्जिन। सिलाई मार्जिन आप दो इंच भी कर सकती हैं। कमर तीस इंच है, तीस का चौथा भाग लगाएंगे साढ़े सात इंच, एक इंच रखेंगे डॉट के लिए और डेढ़ इंच सिलाई मार्जिन। अब इस निशान को मिलाते हुए सीधा कर लेंगे। अब आर्म होल की गुलाई लेंगे। आर्म होल की गुलाई रखेंगे एक इंच की दूरी से। ऊपर की साइड से हल्का सा गोल शेप लेते हुए सिलाई मार्जिन वाले निशान से मिला लेना है। गुलाई अच्छे से रखेंगे।
अब यहाँ पे देखिए शोल्डर हमने फुल शोल्डर लिया है तो आधा इंच हम यहाँ पे डाउन करेंगे। तो जब भी हमारा शोल्डर फुल आता है तो हमें आर्म होल की साइड आधा इंच डाउन करना होता है। शोल्डर की चौड़ाई तीन इंच रखेंगे। इसमें हमारा सिलाई मार्जिन जाने के बाद ये सवा दो इंच के बराबर ये शोल्डर तैयार होगा। शोल्डर की चौड़ाई आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकती हैं। अब पीछे का गला डीप रखेंगे ग्यारह इंच, तो यहाँ पे साढ़े ग्यारह इंच पे निशान लगाएंगे। जो भी आप गला की गहराई ले रही हैं उसमें आपको आधा इंच बढ़ा के लेना है शोल्डर की सिलाई का। अब नीचे ऊपर की साइड चार इंच का फैलाव है तो नीचे की साइड भी चार इंच का फैलाव दे देंगे। अब इन दोनों निशानों को मिलाते हुए बॉक्स बना लेंगे। अब यहाँ पे देखिए कोई भी आप गला डिज़ाइन कर सकती हैं, जो भी आप गला डिज़ाइन करना चाहती हैं, वी गला, पान गला या फिर आप मटका गला, जो भी आप इस तरह डिज़ाइन करना चाहती हैं इसमें आप डिज़ाइन कर सकती हैं। यहाँ पे हम एक गोल गले का शेप लेंगे। अब यहाँ पे हम अपना शोल्डर जो हमने आधा इंच डाउन किया है आर्म होल की साइड, उसे हम यहाँ पे मिला लेंगे। गले के पास से इस तरीके से तिरछा मिला लेना है। अब यहाँ पे अपना डॉट पॉइंट लगाएंगे। पहले हम अपना आर्म होल का नाप ले लेंगे। आर्म होल देखिए ये साढ़े सात इंच आ रहा है, ऊपर का आधा इंच सिलाई मार्जिन भी जाएगा। जब ये तैयार होगा तो आठ इंच पे तैयार हो जाएगा सिलाई मार्जिन लेते हुए। अब यहाँ पे हम दस इंच पे अपना डॉट पॉइंट लगाएंगे और इस निशान को सीधा कर लेंगे। अब यहाँ पे देखिए एक इंच हमने डॉट के लिए लिया है, लेकिन हम यहाँ पे जो डॉट लगाएंगे वो सवा इंच का लगाएंगे, यानी आधा इंच में एक पॉइंट बढ़ा के लगाएंगे। ये डॉट हम बढ़ा के क्यों लेंगे ये हम आपको आगे की कटिंग में बताएंगे। तो इस तरीके से हमें अपना निशान लगा लेना है। ये हमारा बैक पार्ट तैयार हो गया है। आप चाहें तो इसकी कटिंग करके फर्मा बना सकती हैं या फिर इसे आप डायरेक्ट कपड़े पे भी कटिंग कर सकती हैं। सब अब हम अपना फ्रंट पार्ट कट करेंगे। तो पेपर को हमने डबल फोल्ड करते हुए यहाँ पे सेट कर लिया है। नीचे की साइड से सीधा निशान लेंगे। अब यहाँ पे आधा इंच ऊपर एक और निशान लेंगे जो हमारे बेल्ट का सिलाई मार्जिन होगा। बैक पार्ट से फ्रंट पार्ट में आधा इंच बढ़ा के लेना है और यहाँ से अब लंबाई रखेंगे। तो लंबाई चौदह इंच है तो पंद्रह इंच लेंगे। यहाँ पे हम आधा इंच नीचे की साइड छोड़ते हुए अपनी फुल लंबाई लेंगे जो हमने बैक पार्ट में लिया है। अब यहाँ पे हम अपना शोल्डर का और आर्म होल का सेम निशान लगाएंगे जो हमने बैक पार्ट में लिया है, यानी सात इंच शोल्डर लिया है, सात इंच आर्म होल लिया है।
अब यहाँ पे हमें चेस्ट का चौथा भाग लेना है, तो पहले हम अपना हुकाई के लिए मार्जिन छोड़ेंगे। यहाँ पे फ्रंट पार्ट ओपन है तो यहाँ पे हम हुकाई के लिए मार्जिन छोड़ लेंगे। तो आधा इंच से एक पॉइंट कम करते हुए हम यहाँ पे हुकाई के लिए मार्जिन लेंगे और यहाँ से चेस्ट का चौथा भाग लेंगे नौ इंच और डेढ़ इंच सिलाई मार्जिन। जितना आपने सिलाई मार्जिन रखा है सेम उतना आपको फ्रंट पार्ट में भी रखना है। कमर का चौथा भाग है साढ़े सात इंच, तो यहाँ से हम साढ़े सात इंच रखेंगे। आधा इंच और हम इसमें लूजिंग देंगे, आधा इंच बढ़ा के लेंगे। जो हमने बैक पार्ट में जो डॉट को बढ़ा के लगाया है वो यहाँ पे कवर करेंगे। तो यहाँ पे देखिए आधा इंच रखेंगे, इसको हम पीछे वाले डॉट में कवर करेंगे। जो हमने आधा इंच लिया है इससे हमारी जो फिटिंग है ब्लाउज़ की वो परफेक्ट आएगी, ज़्यादा तिरछा नहीं होगा। और डेढ़ इंच सिलाई मार्जिन इस तरीके से लेना है। अब इन दोनों निशानों को आपस में मिलाते हुए हम सीधा कर लेंगे। ये हमारा साइड का निशान लग चुका है। अब हम अपना आर्म होल देखेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रंट पार्ट में हम एक इंच अंदर की साइड डाउन करेंगे, आर्म होल को एक इंच अंदर लेंगे और ऊपर की साइड से आधा इंच डाउन करेंगे, जैसे हमने बैक पार्ट में किया है। अब इस निशान को इस निशान से तिरछा मिला लेंगे। अब पीछे वाली लाइन से एक इंच की दूरी से यहाँ पे भी गुलाई ले लेंगे। गुलाई ऊपर की साइड से गोल शेप में लेंगे हल्का सा। यहाँ से देखिए जब हम कटिंग करेंगे तो ऊपर से इसको गोल शेप में इस तरीके से कटिंग करेंगे। हल्का सा गोल शेप में लेते हुए कटिंग करना है। अब हम शोल्डर की चौड़ाई रख लेंगे। शोल्डर की चौड़ाई तीन इंच है तो तीन इंच रखेंगे। आगे का गला यहाँ पे आठ इंच ओपन होगा तो साढ़े आठ इंच रखेंगे। आधा इंच ऊपर का सिलाई मार्जिन। फ्रेंड, अगर आप लहंगा ब्लाउज़ में ये कटिंग कर रही हैं या फिर कोई ब्राइडल ब्लाउज़ बना रही हैं उसमें आप आठ इंच तक गला रख सकती हैं। आठ इंच का गला कोई ज़्यादा डीप नहीं होता है, तो इस तरीके से आप ले सकती हैं। गला अगर आपको ज़्यादा बड़ा लग रहा है तो छोटा भी रख सकती हैं, आप अपने पसंद से गले को बना सकती हैं। तो ये हमारा निशान गले का भी लग चुका है। अब हम अपना डॉट पॉइंट लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए डॉट पॉइंट यहाँ पे जो हमारा है, पहले हम अपने शोल्डर को डाउन कर लेंगे इस तरीके से। अब यहाँ पे जो हमारा डॉट पॉइंट बॉडी नाप से आएगा सेम हम वही रखेंगे, इसको हमें ज़्यादा झुकाना नहीं है। तो यहाँ पे देखिए दस इंच है तो साढ़े दस इंच रखेंगे। आधा इंच ऊपर का सिलाई मार्जिन होगा तो साढ़े दस इंच पे निशान लगाएंगे। और आगे की साइड से हम साढ़े तीन इंच लेंगे, आगे की साइड से लेना है तो साढ़े तीन इंच पे निशान लगाएंगे। अब इस निशान को यहाँ पे सीधा कर लेना है।
अब इस निशान से हम यहाँ पे डेढ़ इंच नीचे लेंगे। जो हमने डॉट का निशान लगाया है तो यहाँ से हम डेढ़ इंच नीचे रखेंगे इस तरीके से। अब इस निशान को हम सीधा कर लेंगे। ये हमारा निशान लग चुका है। अब हम अपने आर्म होल की साइड से एक निशान लगाएंगे। तो यहाँ से जो हमने सिलाई वाला निशान लगाया है, सिलाई वाला, वहाँ से हमें डेढ़ इंच अंदर की साइड लेना है। डेढ़ इंच पौने दो इंच तक आप इसको अंदर की साइड ले सकती हैं। अभी इसी निशान से हम गोल शेप में इसको अपना शेप लेंगे। यहाँ से देखिए इस तरीके से सीधा लेके आना है और हल्का सा यहाँ से राउंड करते हुए यहाँ पे गोल शेप में डॉट से मिला लेना है। हल्का सा नीचे की साइड भी हम उतारेंगे इसको आधा इंच। इस तरीके से बेल्ट से भी हम यहाँ पे गुलाई लेंगे। तो इस तरीके से हमें गुलाई लेनी है। अब हम इस निशान को डार्क कर लेंगे। फ्रेंड, जितना अच्छे से आप इसकी गुलाई लेंगी उतनी ही अच्छी आपके ब्लाउज़ की फिटिंग आएगी। तो जब भी आप इस गुलाई को लें अच्छे से गोल शेप में इसको मिलाएं इस तरीके से। तो यहाँ पे आप देख सकती हैं ये हमारा एक निशान लग चुका है। अब हम दूसरा निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए इस वाले पॉइंट को और इस वाले पॉइंट को आपस में मिला लेना है इस तरीके से। तिरछा यहाँ पे स्केल को रखेंगे और इस तरीके से निशान ले लेंगे। तो ये हमने एक निशान लगा लिया है। अब दूसरा निशान लगाएंगे, इस वाले पॉइंट को और इस वाले पॉइंट को मिला लेंगे। तो सिर्फ हमें इतना ही निशान लगाना है और ये हमारे ब्लाउज़ का सभी निशान कंप्लीट हो गया है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो बहुत ही आसान तरीका है सब्यसाची ब्लाउज़ की कटिंग का। तो चलिए हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम नीचे का बेल्ट कट करेंगे। तो यहाँ से हमें बेल्ट को पहले अलग करना है। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिएगा। हमारे चैनल पे आपको ऐसे ही इजी स्टेप के साथ कटिंग और स्टिचिंग की वीडियो मिलती रहती है। हमारी हर कटिंग बिल्कुल भी डिफरेंट टाइप की होती है और फिटिंग की आपको हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि आप अगर आप इस तरीके से कटिंग और स्टिचिंग करेंगी आपके ब्लाउज़ की जो फिटिंग है वो परफेक्ट आएगी। तो आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा और अपनी फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स, अगर आप और भी साइज़ों का सब्यसाची ब्लाउज़ की कटिंग देखना चाहती हैं, बत्तीस इंच, चौंतीस इंच यानी बड़ी साइज़ों में चालीस इंच, बयालीस इंच, तो आप हमारे चैनल पे जाके देख सकती हैं। हमारे चैनल पे सभी प्रकार के सब्यसाची ब्लाउज़ की कटिंग पहले से भी अपलोड है। कटोरी blouse, simple blouse, belt blouse, सभी प्रकार के ब्लाउज़ की कटिंग पहले से भी हमने अपने चैनल पर अपलोड किया हुआ है, तो आप हमारे चैनल पर जाके देख सकती हैं। हमारी हर कटिंग बिल्कुल भी डिफरेंट टाइप की होती है और फिटिंग आपको परफेक्ट आती है, तो आप इसे एक बार पूरे विश्वास के साथ ट्राई करिएगा।
अब यहाँ पे देखिए हम ऊपर से पहले गले की साइड से इसको कट करेंगे। तो यहाँ पे हम इस तरीके से पहले ओपन कर लेंगे। पहले हम हमें बेल्ट कट करना है, फिर दूसरी कटिंग हम अपने गले के पास से करेंगे। इस तरीके से ये हमारी कटिंग हो गई है। अब यहाँ पे देखिए किस तरीके से लेना है, नीचे वाले पार्ट को किस तरीके से कट करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, अलग से पेपर लेंगे। फ्रेंड, इसे आप डायरेक्ट कपड़े पे भी आप कटिंग कर सकती हैं। तो जब भी आप यहाँ पे ध्यान रखिए, पहले हम पेपर को सीधा कर लेते हैं। अब यहाँ पे देखिए जब आप इसे नीचे वाले पार्ट को कट करेंगी कपड़े पे, तो इसे आप कपड़े पे डायरेक्ट कटिंग कर सकती हैं। कपड़े पे कटिंग करने के लिए आपको कपड़े को उरे भी रखना है, इस तरीके से कोने पे रखना है कपड़े को और कोने की साइड से इस तरीके से निकालना है। जैसे हम अपनी उरेबी पट्टी कट करते हैं उसी प्रकार से नीचे वाले पार्ट को कट करना है। तो यहाँ पे हम अच्छे से इस तरीके से सेट करेंगे और जहाँ पे हमारा डॉट का निशान है, जहाँ तक हम गुलाई लेके गए हैं वहाँ तक इस तरीके से पहले गुलाई को ले लेंगे। तो पहले हमें सेम निशान लगा लेना है इसके बराबर से। अब यहाँ पे हम अपना सिलाई मार्जिन रखेंगे नीचे की साइड से। तो जितना आप सिलाई में दबाती हैं उतना आप ले लें। यहाँ पे हम तीन पॉइंट के बराबर यहाँ पे सिलाई लेंगे। अलग से हमें सिलाई मार्जिन रखना है। इस तरीके से डॉट डॉट करके हम बराबर से सिलाई मार्जिन ले लेंगे। अब इस निशान को हम डार्क कर लेंगे। तो ये हमारा निशान लग गया है। अब जिस तरीके से हमने दोनों पॉइंट को मिलाते हुए निशान को सीधा किया था, यहाँ पे भी हम इस दोनों निशानों को मिला के यहाँ पे सीधा कर लेंगे। इस तरीके से ये हमारा नीचे ये जो हमारी गुलाई है वो आ गई है। अब यहाँ से देखिए डॉट की जो दूरी थी वो था साढ़े तीन तीन इंच, तो यहाँ से हम साढ़े तीन इंच लेंगे। यहाँ पे भी निशान लगा लेंगे। अब यहाँ पे हमें एक इंच नीचे की साइड डाउन करेंगे, इसे हम एक इंच नीचे लेंगे और इस तरीके से यहाँ से तिरछा ले लेंगे। ये हमारी आगे के साइड का है। जब हम अपना बेल्ट अटैच करेंगे तो बेल्ट हमारा आगे की साइड से एक इंच ऊपर की साइड चढ़ के आएगा, जिससे जो हमारी ब्लाउज़ की फिटिंग है वो बहुत ही अच्छे से आ जाएगी। इसके लिए हमें यहाँ से क्रॉस कट करेंगे एक इंच और यहाँ से इसको कट कर लेना है। अब जो हमने सिलाई वाला निशान लिया है वहाँ से इसकी कटिंग करेंगे।
तो ये हमारा नीचे वाला पार्ट कट हो गया है। अब इसमें से देखिए इस वाले पार्ट से ये हमारा इसमें अटैच होगा। अब इस नीचे वाले पार्ट को हमें कट करके अलग कर देना है। तो जो ये वाला निशान हमने लगाया है नीचे वाला, यहाँ पे देखिए इस वाले निशान पे हमें कटिंग करना है। इसको हल्का सा गोल शेप में यहाँ पे लेंगे। इस तरीके से हमने कट कर लिया है। यहाँ पे हल्का सा गोल शेप में इसको छांट लेंगे, हल्का सा छांटना है गोल शेप में। अब यहाँ पे देखिए इस वाले पार्ट को हम यहाँ पे अटैच करेंगे। जब ये अटैच होगा तो ये जो हमारा गैप आ रहा है, ये ब्लाउज़ की जो फिटिंग है वो परफेक्ट आएगी। अब इस पे देखिए यहाँ पे सिलाई मार्जिन नहीं लेना है, इसको इस तरीके से ऊपर से सेट करेंगे और तीन पॉइंट के बराबर जितना सिलाई में दबाती हैं उतना आपको दबाते हुए यहाँ पे बराबर से इस तरीके से गोल शेप में घुमाते हुए सिलाई लगा लेना है। इसमें हमें कहीं से भी अब सिलाई मार्जिन नहीं लेना है, डायरेक्ट कपड़े पे रखना है और बराबर से कट कर लेना है। पहले ही हमने इसको आधा इंच बढ़ा के ले लिया है। अब नीचे वाले पार्ट में जितना हमने सिलाई मार्जिन लिया है, सिर्फ हमें बेल्ट में सिलाई मार्जिन उतना लेना है। यहाँ पे सभी साइडों से बराबर कट करेंगे। यहाँ पे देखिए जब हम पीछे वाले पार्ट और आगे वाले पार्ट को जब अटैच कर लेंगे तो यहाँ पे हल्का सा थोड़ा सा आधा इंच बढ़ के आएगा। इसको हम नीचे की साइड से गोल शेप में छांट लेंगे और यहाँ पे अंदर की साइड आधा इंच यहाँ पे भी सिलाई मार्जिन ले लेंगे, जितना हमने ऊपर वाले इस वाले पार्ट में सिलाई मार्जिन लिया है सेम उतना ही हमें बेल्ट में भी इतना लेना है। सिर्फ हमें यहीं पे सिलाई मार्जिन लेना है, बाकी कहीं से भी कोई सिलाई मार्जिन नहीं लेना है। सभी साइडों से बराबर कट करना है। तो ये हमारी कटिंग कंप्लीट होती है। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में फिर किसी नए कटिंग के साथ। नमस्कार।